बटे आज एक rearrangement reaction के बारे में हम भी डिस्कुस करेंगे एल्कोहल फिनाल और इथर चेप्टर में ये rearrangement reaction आता है ऐसे general mechanism में ही हम भी detail में इसको पढ़ते हैं reaction आप देख रहे हो लिखा हुआ है पिनाइकोल पिनाइकोलोन rearrangement reaction ये क्या चीज है बटा सबसे पहले तो हम ये देखें कि ये पिनाइकोल क्या है और ये पिनाइकोलोन क्या है ठीक है in the presence of magnesium magnesium के presence में एलिहाइड और कितोन by molecular reduction के थूँ जो है symmetrical glycol का formation करते हैं जिसको उन क्या बोलते हैं पिनाइकोल ठीक है और ये पिनाइकोल जो है mineral acid के presence में rearrange होता है तो पिनाइकोलोन बनाता है ठीक है ये कोई भी particular LD hydeya ketone है bimolecular है तो हम दो LD hydeya ketone लेने रहें ये होगे एक LD hyde ketone ये और एक LD hyde ketone ये ठीक है ये जो है magnesium के presence में in the presence of magnesium bimolecular reduction इसका reduction होगा और ये symmetrical glycol का formation करता है इसे बोलते हैं पिनाइकोल glycol एड़ेसेंट होगा गया पिनाइकोल हो गया और ये वो पिनाइकोल है ये mineral acid के presence में rearrange होता है और rearrange होके पिनाइकोलोन का formation करता है इसे बोलते हैं पिनाइकोल होता है एक है LD hyde or ketone in the presence of magnesium undergoes bimolecular reduction to form the symmetrical glycol called pinacol which in the presence of mineral acid give a rearrangement reaction to form the pinacolone conversion of pinacol to pinacolone is a rearrangement reaction which is called the pinacol pinacolone rearrangement जो की acid catalyzed rearrangement reaction है अच्छा दो चीजे दो point के हाँ पर मतलब आपको है एक सबसे पहले ये जो conversion है हमारा ये acid catalyzed acid catalyzed acid catalyzed acid catalyzed acid mechanism होंको समझनी है कि pinacol से pinacolone का conversion कैसे होता है यहां पर आजया हमारा जैसे एक सिंपल सा इसका पहले मैं एक्जामपल आपको दे दूँ c h 3 c c h 3 c h 3 c h 3 c h 3 c h 3 c h 3 c h 3 c h 3 c h 3 c h 3 c h 3 c h 3 c h 3 c h 3 c h 3 c h 3 c h 3 ठीक तो यह पिनेकॉल और यह पिनेकुलों तो इनका आपस में जो कन्वर्जन है वो कैसे होगा इसी चीज को हमें देखना है सबसे पहले बात लिटा यह एच प्लस आएगा वो एच के साथ अटेश हुआएगा तो निक्स्ट हमारा जो कंपाउंग बनना है CH3 OH2 पॉस्टिफ चार्ड आएगा रहा है CH3 OH अब क्या होगा यह पूरा का पूरा वाटर मॉलीकुल के फॉर्म में यहां से निकल गाएगा तो जब यह वाटर मॉलीकुल के फॉर्म में निकल गया वह तो बना किया कर्बू कर्बियू का पंखना क अचा हमें पता है कि कर्भू कर्ड़ अगर पैसे intermediate बनता है तो कार्बोकाटाइन में रियर्रेंजमेंट पॉस्वल है तो देखते हैं यहाँ पर क्या रियर्रेंजमेंट होता है यह पूरा का पूरा मेथाइल ग्रूप यहाँ से सिफ्ट करके यहाँ आ जाएगा तो इसे क्या पोलेंगे वन तू मेथाइल शिफ्ट यह क्या हो गया बटा CH3C मेथाइल ग्रूप यहाँ है ठीक है CH3COOH इस पर पॉजिटिव चार्ज CH3 ठीक है अच्छा अब आपको पता है कि यहाँ पर जो यह OH होता है यह OH के पास electron pair है यह अपना electron pair इसे दे देगा तो यहाँ पर multiple bond का formation हो जाएगा और multiple bond का formation होने के पाद जो है यहाँ से हम ऐसे कर दें यह direct इसमें करवाट हो गया यहाँ यह करवाट हो गया और minus H plus है H plus यहाँ से remove हो जाएगा यह electron इसर आजाएगा यह 001 का formation हो जाएगा यह पूरी इसकी mechanism यहाँ पर यह जो प्रॉसस है यह जो हुआ इसे हम क्या बोलते हैं इसे हम बोलते हैं अब यहाँ पर एक बात देखने की होगी बिडा कि जैसे यहाँ पर अगर मेथाईल गुरूप था तो हमने मेथाईल को माइग्रेट किया लेकिन सब्सक्राइब करो कि मेथाईल के अनावा दूसरे गूप भी हो तो उनका जो माइग्रेटरी एप्टिट्यूट होगा वो क्या होगा प्लियर तो एक चीश हमें सबसे पहले यहाँ पर देखना है माइग्रेशन औरर माइग्रेटिव नेशर या माइग्रेशन औरर तो ध्याम रखेंगे माइग्रेशन माइग्रेटिव एप्टिट्यूट जो होगा वो हाइड्रोजन का ज्यादा होगा इससे कम आपका फिनाईल का होगा इससे कम अगर टर्सिरी अलकाईल ग्रूप है इससे भी कम होगा अगर सेकंडरी अलकाईल ग्रूप है और इससे भी कम होगा अगर यह प्राइमरी हो गया और इससे भी कम हो जाएगा मिधाईल ठीक एक और यहां पर आउर्डर के आप ज्यान रखोगे कभी कभी ग्राम में जुरुत पढ़ जाती हैं जो मेथाउक्सी ग्रूप हो अगर यह फिनाईल के पैरा पोजिशन पर अटैज हो इसका माइग्रेटरी एप्रिटूड ज्यादा होता है इन कंपरिजन अगर पैरा पोजिशन पर मेथाईल जुड़ा हो और इन से कम होगा जो है फिनाईल का और फिनाईल से विक्कम होगा अगर पैरा पर प्लोरो ग्रूप अटैज्ट है लेक्रोन विड्राइंग ग्रूप यह माइग्रेटरी ओर्डर है जो आपको दिमाग में रखना है क्लियर है चाल अब इस पर बेस्ट एक क्वेश्चन करते हैं जैसे सपोज करो अभी हमने एक्जांपल लिया था उस एक्जांपल में सभी पोजिशन पर जो है मेथाईल ग्रूप था अगर सपोज करो सभी प ठीक तो हम ऐसे लिख लेते हैं एरी गुरूप सभी पोजिशन पर तो पहले इस टेप में तो डारेक्ट प्रोडप्ट बना दो कुछ भी नहीं करना है आपको इन दे प्रिजिल्स ओफ मिन्राल एसिट एक ए आर एक ए आर सारे गुरूप ए एक ए आर माइग्रेट इधर कर जाएगा ए आर सी एक कार्बोनी गुरूप आ जाएगा और ए आर यह हमारा प्रोड़क्ट बन गया था मेकेनीजम इसे ध्यान रखनी है तो कुछ भी नहीं है सिंपल सा है पहला इस्टेट क्या है प्रोटोनेशन कराना है प्रोटों एक ओएच पर आ जाएगा तो यह हमारा हो जाएगा ए आर सी ए आर एक ग्रूप को माइग्रेट करा दिया तो यहां पर पॉजटिव आया जायेगा अभी माइग्रेट नहीं करने अभी तु मतलब आपका प्रोड़ोनेशन करा रहा है तो आप ज्वेंस त्लीन करएंगे पहले कार्भॉक्यट्टार्यण करेंगे तो यहां करेंगे और यह आके जूड़ जाएगा OH2 प्लस बन जाएगा यहाँ पर OH हो गया अब यहाँ से water molecule remove हो जाएगा तो water molecule remove होने पर यहाँ पर कार्बो कटाइन का formation हो जाएगा अब यहाँ से हम जो है इस group को migrate कराएंगे यहाँ तो next step में यह हो जाएगा AR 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 OH AR यहाँ positive charge आजाएगा अब यह अपना electron pair इधर देगा तो यहाँ multiple bond बन जाएगा यह positive charge neutralize हो जाएगा और OH पर positive आजगा जहाँ से H plus निकल जाएगा तो वो positive neutralize हो जाएगा तो वापस से यह इस में convert हो जाएगा minus H plus clear अच्छा अब हो सपोस करते हैं कि सपोस करो कि यहाँ पर सभी ग्रूप AR हमने लिया ठागा या इसके पहले example में हमने सभी ग्रूप को क्या लिया था में THIGH ग्रूप लिया था अब सपोस करो कि सारे group जो है वह AR, AR, ARL ग्रूप नौप नौप हो जो है ठीक तो ऐसी situation में बटा क्या करोगे जैसे हम एक example देखते है pH, pH, C, pH, CH3, OH, OH अब यहां पर देखो यह दोनों तो फिनाईल ग्रूप है यह फिनाईल है लेकिन यह मिधाईल है तो पहला question यह आता है कि यहां पर जब हम H-plus का protonation कराएंगे यह H-plus यहां जाएगा या यहां जाएगा देखो जाएगा सबसे पहली बात कि यह जब H-plus यहां आएगा तो वो H-2 प्लस बनेगा वो वाटर निकलेगा और कार्बो केटाइन ऐसे intermediate बनेगा तो आप देखो अगर यहां कार्बो केटाइन ऐसे intermediate बनता है कि यह कार्बो केटाइन दो फिनाईल गूप से attached है more the number of resonating structure more will be the stability of कार्बो केटाइन इसलिए कार्बो केटाइन का फार्मेशन इस कार्बन पर होगा न कि इस कार्बन पर है तो पहला चीज तो clear हो गया कि हमको कार्बो केटाइन का फार्मेशन जिस कार्बन पर करना है उसी कार्बन पर जो है वह है वह एच ले जाके हम अटेच करेंगे ठीक है पी एच सी एच थ्री वह एच टू प्लस हो गया यहां वाटा यह दोनों ग्रूप पी एच है पहले वाले में यहार पी था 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 तो वही यहार पी एच राइट फिनाइल ग्रूप अब आप देए वाटर मॉलेकुल को यहां से रिमूब कर देना है रिमूब कर देना है तो नेक्स्ट जो हमारी स्पिस्टीज बन गई वह बन गई पी एच दो फिनाइल ग्रूप डिरेक्ली इस कर्बन सेट हैं तो यह जो है इसकी जो रिजुनेटिव स्टॉक्चर्स होंगे वह ज्यादा अब यहां पर आप देखो कि दो गूप है एक फिनाइल गूप है और एक मिथाईल गूप है तो सबसे पहले चीज हमें यह देखना है कि हम माइग्रेट किसे कराएंगे तो अभी हम लोगों ने उपर क्या देखा था कि जो माइग्रेटरी एपिट्यूड है वह फिनाइल तुकि जो हुगा है यहादे हैं तो हम माइग्रेट किसको कराएंगे पार ड्रीर के साथ माइग्रेट कर जाएंगे यह पूरा का पूरा फिनाइल एलेक्रॉन के साथ माइग्रेट varias अब अगला जो इसन बना वो क्या अफ टीस 12 आप UK की पी एच है ho प्लस अब यहां से यह अपना एलेक्ट्रान पेर इंको देंगे और हप्लस यहां से रिमूट हो जाएगा हप्लस यहां से क्या हो गया हमाइस एच प्लस और हप्लस निकलने के बाद जो है हमारा जो प्रोडक्ट बनेगा वह बन गया पी एच सी पी एच पी एच पी एच सी डबल वांड को सी एच थ्री ठीक है बड़े देखो कभी-कभी रिजन्ट चेंज करता है कुश्चिन में जैसे सपोस करो कि एक एग्जाम्पल हम ले लें और फिजन्ट आधि है सिएच थ्री किसी हैं थी ओअँ ऐच सी एच बी आर थी तशी ओट थिजन्ट ट्री डिफिंग को नहीं लग रहा है कि यह जो है पिना कॉल है ठीक ना और लग भी नहीं रहा है और यह है भी नहीं पिना कॉल है लेकिन यह similar reaction देता है इसका reaction अगर कहा दिया गया सिल्वर ब्रॉमाइड के साथ तो सिल्वर नाइट्रेट के साथ reaction कराने पर यह सिल्वर ब्रॉमाइड का precipitate जेगा सबसे पहले तो ब्रॉमीन महां से हट जाएगा तो जो हमारा intermediate का formation होगा वह similar कुछी तरीके का होगा CH3 OH CH3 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 अब फिर से हम यहां से इसको migrate करा देंगे और जब इसको migrate करा देंगे तो यह हमारी species आए आएगी CH3 C CH3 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 और यहां पर OH फिर यह अपना एलेक्ट्रॉन के अधर देदेगा इसपर positive चाह देगा बटा ठीक वापस से जो है है एच प्लस माइनस लॉस करेगा माइनस एच प्लस और यह हमारा प्रोड़क्ट के जोड़ है CH3 C100 C CH3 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 और हम देखेंगे कभी कभी की जो है इसी तरीकी के reaction में जैसे सब्सक्राइब करो एक प्रोड़क्ट और हम चेंज कर देते हैं CH3 CH3 OH CH3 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 NH2 तो इससे भी हम सेम कार्बोकेटायन जनरेट कर सकते हैं यह ठीक है ना लेकिन रियेजेंट हमकों यहां अलग लेना पड़ेगा तो वह भी तो इससे भी हम सेम कार्बोकेटायन क्या hari प्रेंगे बालाज प्रोड़ेंगे एननन्ह2 ने नजो और ह aíosa यहा से डाई यह जो नचया होगा और नाइवल्याहार बनेगा ऊसे म सेंटायन कर दोने के बाद सेम संटर फॉर्म में एक्जाम्पल हम देखें अब यहां सबसे पहला तो प्रोटोनेशन होगा प्रोटोनेशन में यह OH2प्लस होगया यह तो ओची रहेगा अब यह ओच्टू प्लस अपने इलेक्रोन के साथ क्या हो गया निकल गया वाटर मालीकुल यह वाटर मालीकुल के प्रेंग निकल गया अब क्या हुआ है यह कनवर्ट हो गया फोर मेंबर्ड रिंग ओएच फोर मेंबर्ड रिंग और यहां पर आगया पॉट्टिव अब माइग्रेशन की बात आएगी कि माइग्रेशन कहां से कराएंगे जो तो देखो बगल में यह वाला जो एक ब्रांच है यह वाला पूरा ब्रांच आके जो यहां जुड़ा हुआ है यह यहां न जुड़के हो क्या हो जाएगे कम हो जाएगे तो माइग्रेट करने पर इस दो कि इस न यह जो ऑन फो ऐखा तो तो 5 मृम्बर्ड restrictive हो जाएगी यह 5-membered हो गई बाकि 4-membered as it is रहे यह 4-membered रहा यह 5-membered हो गया और यहां से यह वाला जो bond था यही migrate करके अब यहां गया तो यहां पर हमारा क्या था और इस पर अपके आजाएगा ठीक है आप देखों यहां से यह पूरा बांड ब्रेक करके और यह ऐसे आजाएगा ठीक है तो यह 1-2-3-4-5-memberedring बनेगी और यह प्रांच यहां से अटेगा तो जहां यह दोनु पॉइंट दू रहे हैं वहां से पहले कार्बन और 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 अब फिर क्या होगा यहां से यह अपना एलेक्ट्रॉन पेर देदेगा माइनस एच प्लस डी प्रोटोनेशन ठीक और हमारा भी फाइनल प्रोड़क्ट भी लाएगा यह होगे यहां पर डबल गांड ओ आल आएगा और यहां पर फोर नंबर रिंग जाएगा ठीक यह हमारा फाइनल प्रोड़क्ट हो गया एक वेटा अब इसका एक और यूज हम देखते हैं पिनेकॉल पिनेकुलोन रियर्रेंजमेंट का यैसे एक एक्जामपल हम लोग देखें सपोस्पोस करो इसको हमें कन्वर्ट करना हो तो इस कन्वर्जन को कैसे प्रोसीड करेंगे देखें सबसे पहले क्या कराते हैं कि हम इस पर हैलोजनेशन करा देते हैं क्लोरीन को एड़ कराएंगे तो क्या होगा यह क्लोरीन बिटा आ जाएगा सिम्पल जैसे क्लोरीन को डबल बाउन पर एड़ कराते हैं वैसे आप एड़ करा दीजिए यह CH3 हो गया एक क्लोरीन यहां जाएगा और एक क्लोरीन जो रहे हैं यहां जाएगा इसके बाद एलकाइल फिलाइट में आपको बताया था मॉइस्ट एजी टू ओक साथ रिक्षिन करा लिए तो यह CL गुरूप को किसमें कनवर्ट कर देता है तो हमारा जो कंपाउंड है वो क्या बन जाएगा CH3 C CH3 OH OH CH2 OH अब इसका बेटा जो है हम मिन्दल एसिट के पिजिंस में यह इंदिमेंट कराएंगे तो सिंपल सी चीज है पहले यहां पर जो है प्रोटोनिशन कराईएगा तो प्रोटोनिशन कराने पर जो है यह है CH3 C CH3 OH2 प्लस बनेगा क्षी अब यहां सी यह रिमूव कर जाएगा वाटर मॉलिकूल निकल गया तो वाटर मॉलिकूल निकलने पर यह क्या बन जाएगा आप वाटर मोलेकूल निकलने पर ये बन गया CH3 CH3 CH2 OH अब यहां से 1H को माईग्रेट करा देंगे हम यहां पर यहां पर यह प्रस्ट चार्ज है कार्वोगाटारी इंटर्मेटड बन रहा है तो 1H माईग्रेट कर जाएगा यहां तो इस 1H के माईग्रेट करने पर क्या बनेगा अगली जो हमारी स्पेसीज बन जाएगी वह बन जाएगी CH3 CH CH3 CH2 OH और इस CH पर प्लस चार्ज जाएगागा अब यह अपना एलेक्राउन पेर यहां दे देंगे और माईनस एच प्लस माईनस एच प्लस प्लस प्रोटॉन निकल जागा यहां से यह आ गया तो यह CHO बन जाएगा और यह इस ग्रूप की कनवर्ट हो गया क्लिर तो यह ओर आल बेटा जिए हमारा पिनेकॉल पिनेकलोन री अर्रेंजमेंट और उसके अप्लिकेशन्स थे जिसको हम लोगों ने इस पूरे प्रोसेस अपने लेक्शर में कभर किया एक बार जो कुछ भी हम लोगों ने पढ़ा उसे में त्वास एक बार जल्दी जल करता है इशुम के पिनेकलोल पिनेकलोट ने तो पिनेकलोल का पिनेकलोन में इनी आघ्रिंजमेंट ही क्या हो घाला जाता क्लियर एक बार पूरा वीडियो लेक्च्छर देखें और इस रियक्शन को विज्विलाइज करें समझें और केमेस्ट्री को इंजॉय करें क्लियर ओके डियर